हाय गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं Rice sev, यानी कि चावल के आटे के सेव, जो बहुत ही टेस्टी होते हैं और साउंड सुन के आपको पता लग ही रहा होगा कि बहुत कुरकुरे भी बनते हैं। इसे आप कई महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं और कभी भी इसे आप खा सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, हो सके तो शेयर भी कर दीजिएगा। तो यहाँ ना हम एक कटोरी चावल आटा ले लेंगे और इसमें डालेंगे नमक। तो नमक मैंने यहाँ आधा चम्मच इस्तेमाल किया है। तो क्या है, सेव वगैरह में नमक थोड़ा कम ही हो तो ज़्यादा अच्छा लगता है और ठीक ही ठीक हो, यानी कि ज़्यादा कम भी ना हो, तो अपने हिसाब से आप नमक यहाँ डाल सकते हैं। और आधा चम्मच मैंने यहाँ लाल मिर्च होती है ना, कश्मीरी लाल मिर्च, उसका प्रयोग किया है। और थोड़ा सा डालेंगे इसमें बेकिंग सोडा, चुटकी भर जिसे बोलते हैं, इतना ही डालेंगे, ज़्यादा मत डालिएगा। ये सिर्फ क्या है, नमकीन को सिर्फ फुलाने के लिए होता है। और आप यहाँ पर स्किप भी इसे कर सकते हैं, बिना इसके भी आप इसे बना सकते हैं। तो थोड़ी सॉफ्टनेस बनी रहती है इसलिए डालते हैं इसे, ज़्यादा मत डालिएगा, चुटकी भर डालना है हमें। और चम्मच की सतह से इसे हम मिला लेंगे। तो अब आ जाते हैं हम गैस की तरफ। एक लेंगे कढ़ाई और डालेंगे इसमें हम पानी। तो जिस कटोरी से हमने चावल का आटा लिया था ना, उसी कटोरी से हमें दो कटोरी पानी लेना है। जितना भी आप चावल का आटा ले रहे हैं उससे डबल आपको पानी लेना है। और डाल देंगे इसमें रिफाइंड तेल। सरसों तेल का इस्तेमाल मत कीजिएगा, रिफाइंड तेल का हमें यहाँ इस्तेमाल करना है। और एक चम्मच डाला है मैंने। अब इसको थोड़ा ढक देंगे और थोड़ा सा जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाए ना, तो गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे, बिल्कुल लो कर देंगे, क्योंकि इसमें अब हम चावल का आटा डालने वाले हैं। तो फटाफट डालेंगे और फटाफट स्पीड को बढ़ाइएगा। तो बस इसको यहाँ डाल देंगे चावल के आटे को और फिर दूसरे हाथ से इसको हम चलाते रहेंगे। तो जब डालेंगे तो आपको लगेगा कि बहुत सूखा सूखा है, शायद इसमें पानी कम है, लेकिन ऐसा नहीं होता है, अच्छे से ये मिल जाता है। बस थोड़ी देर आपको इसको अच्छे से मिलाना होगा। और यहाँ पर गैस का फ्लेम जो होगा ना, लो ही रखिएगा, हाई मत रखिएगा, बिल्कुल लो फ्लेम में अच्छे से इसे मिलाना है आपको। और मिलाते मिलाते ईजिली से ये मिल जाता है। तो ये देखिए मिल गया है अच्छे से। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें ना गैस के फ्लेम को अब बंद कर देंगे और इसको ढक देंगे ताकि थोड़ी बहुत ही कढ़ाई गर्म है तो उसमें अच्छे से ये पक जाए। जब ठंडा हो जाए हल्का था तो इसको ना एक उसमें निकाल लेंगे हम। और जब इसको आप छू सको ना, जैसे लगे कि हाँ मैं इसे छू पा रही हूँ, तो इसको थोड़ा सा मसल लीजिएगा। मसलने से क्या है, ये अच्छे से सॉफ्टनेस इसमें आ जाती है और जो हमारे सेब बनेंगे चावल के आटे के सेब, वो बहुत ही अच्छे बनते हैं, आपको खाने में बिल्कुल भी तकलीफ़ नहीं होगी। इसलिए अच्छे से इसे रगड़ लीजिएगा, अच्छे से मसल लीजिएगा तो ये अच्छे से बन जाता है। और ये चिपकेगा नहीं क्योंकि इसमें हमने तेल डाला है ना, इसलिए कोई दिक्कत नहीं होगी। तो बस अच्छे से मसल वसल के, और आटा आपका बिल्कुल सॉफ्टनेस जिसको बोलते हैं ना, थोड़ा सा, ताकि इजी से इसे सेब बन सके। तो अब मैं इसको ना दो भाग में डिवाइड कर लूँगी ताकि हमें इसको सेव मशीन में बनाने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो मैं आपके लिए आज जो ये लेके आई हूँ सेव, चावल के सेव, वो भी आप मैं आज सेव मशीन में ही बना के दिखाऊंगी। इसे आप सेव मशीन के बिना भी बना सकते हैं, वो मैं कभी आपके लिए दूसरा वीडियो कभी लेके आऊँगी अगर आप चाहो तो। तो बस मैंने देखो दो भाग में डिवाइड कर लिया है। तो देखो कितना सॉफ्ट हमारा ये आटा है, यानी कि आसानी से हमारे सेब इससे निकल जाएंगे। तो अब ले लेते हैं हम सेब मशीन। तो उसमें क्या करेंगे, तेल लगा लेंगे अंदर की तरफ। जब भी आप कोई सेब मशीन में कुछ भी सेब बनाना चाहें ना तो तेल ज़रूर लगा लीजिएगा, इससे अंदर चिपकता नहीं है, बहुत ईजिली से नीचे की तरफ ये निकल जाता है। तो बस अब इसमें हम नीचे की तरफ इसको पैक कर लेंगे। तो छन्नी जो इसके अंदर जो भाग होते हैं ना दो तीन, तो उसमें से जो छन्नी आपको इस्तेमाल करनी है आप कर सकते हैं। मैं सबसे बारीक वाला ली हूँ, जिससे बहुत बारीक बारीक सेब हमारे निकलेंगे। तो बस इसको तेल लगा के ना थोड़ा इसको पैक कर लेंगे। अच्छे से पैक कीजिएगा ताकि खुले मत। बस देखिए अच्छे से हमारा पैक हो चुका है। तो अब इसको रख कर इसके अंदर हम अपना सेव जो हमारा बैटर है ना वो डाल देंगे इसके अंदर हम इसको। तो जितना आ सकता है उतना डाल सकते हैं आप इसमें। तो मैं थोड़ा और डाल दूँगी, थोड़ा कम लग रहा है मेरे को, तो थोड़ा और डाल के इसको अब हम ऊपर से पैक कर लेंगे। तो ये मशीन ईज़िली से ना मार्केट में मिल जाती है, ये सिल्वर में भी मिलती है यानी कि स्टील में, और एक ऐसे भी मिल जाती है। तो आप ले सकते हो और सस्ती होती है, कोई महंगी नहीं होती, ईज़िली से मार्केट में मिल जाती है। आप इसको लेके रख सकते हैं। तो इसे सेम मशीन के नाम से आप मार्केट बर्तन वाले दुकान पे जाइएगा, बोलेगा तो इजी से आपको मिल जाएगी। तो बस ऊपर से हम इसको पैक कर लेंगे। और अब हम, मैं आपको दिखाती हूँ, बहुत इजी तरीके से बताऊंगी मैं आपको। एक प्लेट लीजिएगा और इसमें पहले आप निकाल लीजिएगा, क्योंकि डायरेक्टली अगर आप तेल में निकालोगे ना, अगर आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, आराम से निकाल सकते हो आप। अगर आपको नहीं आता ना तो पहले इस तरह से कीजिएगा, एक प्लेट में इसको निकाल लीजिएगा घुमा घुमा के, तो ऐसे आपकी प्रैक्टिस प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी। तो देखिए इस तरह से हम कर लेंगे। ये देखो इजली से निकल जाता है, जितना भी बड़ा बनाना चाहते हैं। तो देखिए इस तरह से बस देखो आराम से निकल गया है। तो आप इस तरह से भी कर सकते हो, एक एक करके आप उस पर डालते जाइए और निकालते जाइए। तो यहाँ तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए आपका, पहले डाल के देख लीजिएगा, तेल देखो अच्छे से गर्म है तो इसको हम डाल देंगे। तो डालते समय आपका फ्लेम जो है मीडियम हो जाना चाहिए और अच्छे से तेल आपका गर्म होना चाहिए। तो बस इसको अब इसमें हम डाल देंगे। तो आराम से पकड़ कर ईज़िली से आप इसको डाल सकते हैं। इस ऐसे में क्या है, तेल का छींटा आप पे नहीं पड़ेगा। और आप मशीन से जब करोगे ना थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो जाएगी अगर आपको नहीं आता है तो। अगर आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो आप आराम से कर सकते हो। तो देखिए अब इसको अब छेड़ेंगे नहीं हम, इसको ऐसे करेंगे। जब डालते हैं तो इसको ऊपर की तरफ से झाग आना स्टार्ट हो जाता है और धीरे धीरे वो झाग नीचे की तरफ बैठना स्टार्ट हो जाता है, ताकि वो नीचे की तरफ हमारा पक चुका है। ये इसकी एक निशानी है कि ये पक चुका है नीचे की तरफ। तो इसको अब हम पलट लेंगे और दूसरी तरफ भी इसको अच्छे से हम सेक लेंगे। तो बस फिर निकाल लेंगे इसको हम। तो देखिए इसका कलर कितना सुंदर आया है, मतलब अच्छे लग रहे हैं सेब और बहुत ही कुरकुरे भी बनते हैं। ये देखिए, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप इसको। अब मैं आपको सीधा मशीन से बना के दिखा रही हूँ। अगर मशीन से ऐसे कर सकते हो तो मशीन से क्या आप फैला कर भी डाल सकते हो, जिसे मैं डाल रही हूँ। देखो फैलाने से क्या है, खूब बड़े बड़े से बन जाते हैं, काफ़ी बड़े बड़े दिखाई देते हैं। ये देखिए इस तरह से आप फैला फैला के भी इसे डाल सकते हैं। किस तरह से भी डालिए, आराम से पूरी कढ़ाई में फैल जाता है। तो ये देखिए बस झाग आ रहा है इसमें, क्या कि जब झाग आराम से नीचे की तरफ बैठ जाएगा तो समझो हमारा ये पक चुका है एक तरफ से। तो देखिए झाग नीचे धीरे धीरे से बैठने लग गया है। ये देखिए, तो अब इसको हम पलट लेंगे और दूसरी तरफ भी इसको अच्छे से सेक लेंगे और फिर इसको हम निकाल लेंगे। है ना बिल्कुल इजी बनाना, बहुत ही इजी है। इसको आप बनाकर डब्बा भर कर स्टोर करके रख सकते हैं, जब चाहे तब खाइए। और वैसे भी चावल सेब, आलू सेब, बेसन के सेब ये ना बहुत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि सबके बहुत फेवरेट होते हैं ये, सबको बहुत पसंद आते हैं, बड़े हो छोटे हो कोई भी हो, सबको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ये। तो अब यहाँ ना मैं थोड़ा मूंगफली को भून के निकाल ली हूँ तल के। तो दो तरह से मैं आपको बताऊंगी बनाना आज। एक तो ये सेव है जैसे हम बना रहे हैं, इसको तोड़ के आप स्टोर कर कर डब्बे में रख सकते हो, जैसे हम आलू सेव बनाए थे वैसे ही है ये, तो आप ऐसे खा सकते हो इसको। और दूसरा मैं आपको दिखाती हूँ कि इसको तोड़ के ना आप इसमें मूँगफली के दाने जैसे हो गए या कुछ और मिलाना चाहते हो तो मिलाकर उसमें थोड़ा सा नमक डाल दीजिएगा, काला नमक, और उसको आप भी ऐसे भी खा सकते हैं। तो दोनों तरह से कोई भी आप बना सकते हो, दोनों ही बहुत इजी हैं और दोनों ही बहुत टेस्टी भी लगते हैं। लेकिन मैं आज आपके लिए Rice sev लेके आई हूँ जो दिखा रही हूँ आपको, तो बहुत ईजिली से आप इसको बना सकते हैं। तो देखिए तोड़ के दिखा देती हूँ, देखिए साउंड इसका, तो बहुत कुरकुरे बने हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप, और पसंद आएगा तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट्स भी कर दीजिएगा, ताकि मुझे पता लगे कि आपको ये कैसा लगा, अच्छा लगा कि ख़राब लगा। ये देखिए अभी दूसरा ये है, तो तोड़ के ना आप ऐसे और इसमें जो मूँगफली के दाने थे वो मिला देंगे। और नमक अगर आपको टेस्ट के अनुसार यहाँ आप ज़्यादा भी कर सकते हैं अगर आपको कम लगा हो, और काला नमक मिलाकर इसको आप स्टोर कर कर रख सकते हैं, आप ऐसे भी इसे खा सकते हैं। तो ये हो गई हमारी नमकीन तैयार। तो वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ।